Welcome to my YouTube channel. हम लोग जो है डेवलपमेंट देख रहे थे। डेवलपमेंट के अंतर्गत जो शैक्षिक दृष्टिकोण से जो मानव विकास की जो तीन अवस्थाएँ हैं, इन्फेंसी, Childhood और एडोलेसेंस, उसको देख रहे थे। इसमें हम लोग इन्फेंसी को जो है पिछले वीडियो में देखे हैं। हम लोग इन्फेंसी में देखे हैं कि जैसे किसी भी इमारत की जो है नींव अगर मजबूत है तो उस पर चाहे जितनी ऊंची बिल्डिंग बनाना हो हम बना सकते हैं। इस पर बहुत सारे मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिकों का जो है हम लोग कोटेशन को देखे थे कि जो है मानव जीवन का जो है आधार या आधारशिला जो है शैशवावस्था या इन्फेंसी होता है। इसी पे जो है हम लोग फ्रायड महोदय का भी स्टेटमेंट देखे थे, वाटसन का देखे थे। फ्रायड महोदय ने कहा है कि मानव को जो कुछ भी बनना होता है वो प्रारंभ के तीन से चार वर्षों में ही बन जाता है। और वाटसन महोदय ने कहा है कि आप मुझे एक बालक दे दो, मैं उसे जो चाहूँ सो बना सकता हूँ। तो ये तो था इन्फेंसी में हम लोग स्टार्ट किए थे। हम लोग आगे देखते हैं कि इन्फेंसी जो है जन्म से लेके छः वर्ष की अवस्था थी और छः से लेके बारह वर्ष की अवस्था को हम लोग बाल्यावस्था या Childhood के नाम से जानते हैं। इस अवस्था में हम लोग देखते हैं कि बालक जो है अपने वातावरण से, अपने एटमॉस्फेयर से परिचित हो चुका रहता है, उसमें बहुत सारी अंतर्क्रियाएं करना शुरू कर देता है। हमको और आपको पता है कि किसी भी व्यक्ति का जो व्यक्तित्व होता है उसकी खुद की अभिव्यक्ति और उसके वातावरण के साथ जो अंतःक्रिया करता है उसी पे उस व्यक्ति का या उस बालक के व्यक्तित्व का निर्धारण किया जा सकता है। हम लोग देखते हैं इसी वजह से जो है बाल्यावस्था को जो है मानव जीवन का स्वर्णिम काल कहा जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कोटेशन है, इसको ध्यान रखेंगे। बाल्यावस्था को जो है मानव जीवन का स्वर्णिम काल कहा जाता है। इसी पे एक मनोवैज्ञानिक हैं क्रो एंड क्रो, उन्होंने कहा है कि बीसवीं शताब्दी जो है बालकों की शताब्दी होगी। देखिए, बालक का जो है अपने वातावरण के साथ अंतःक्रिया करने, अंतःक्रिया के दौरान उसके वातावरण में नित्य नए नए जो है परिवर्तन होते हैं और जैसे जैसे परिवर्तन होते हैं बालक का व्यवहार भी परिवर्तित होता रहता है। इसलिए इस अवस्था में खासकर बाल्यावस्था में बालक के व्यवहार को समझना कठिन होता है। कारण इसका क्या होता है, क्योंकि उसके वातावरण डेली बदलता रहता है। जैसे वातावरण बदलता है उस वातावरण के हिसाब से वो बिहेव करने लगता है, तो उसके व्यवहार को समझना बाल्यावस्था में काफ़ी कठिन होता है। इसी पे एक मनोवैज्ञानिक हैं कुप्पुस्वामी, कहते हैं कि बालक के व्यवहार में जो वातावरण में जो उसके परिवर्तन होता है, इस इसी वजह से पाँच से छः साल का बालक का जो व्यवहार होता है वो काफ़ी उग्र होता है और वह प्रायः हर बात का जो है जवाब नामे देता है। कुप्पुस्वामी महोदय कहते हैं कि पाँच से छः साल के उम्र के बच्चे जो है काफ़ी एग्रेसिव होते हैं, उग्र होते हैं और किसी भी बात का जवाब अक्सर वह नहीं के रूप में देते हैं। इसी पे एक मनोवैज्ञानिक हैं कोल और बुश, ध्यान से नोट कर लेंगे, कोटेशन है कोल और बुश, इन्होंने जो है बाल्यावस्था को जो है छः से बारह साल की जो अवस्था है इसको मानव जीवन का अनोखा काल कहा है। इसी पे हम लोग देखे थे कि जो है मानव जीवन का अनोखा काल, कोल और बुश ने कहा है कि मानव जीवन का अनोखा काल होता है, लेकिन सीखने का अनोखा काल, लर्निंग का, सीखने का अनोखा काल जो है शैशवावस्था होता है। क्योंकि इसके पहले हम लोग देखे थे शैशवावस्था में कि एक मनोवैज्ञानिक हैं, लर्निंग पे उन्होंने कहा है, गैसल महोदय ने कहा है कि जन्म से छः वर्ष तक बालक शैशवावस्था के दौरान उतना सीख लेता है जितना वह बाल्यावस्था और किशोरावस्था के बारह वर्षों में सीखता है। तो दोनों कोटेशन को ध्यान रखेंगे। सीखने का अनोखा काल शैशवावस्था इन्फेंसी को कहा जाता है और मानव जीवन का अनोखा काल जो है बाल्यावस्था को कहा जाता है। मानव जीवन का अनोखा काल किसने कहा है? कोल और बुश महोदय ने कहा है। इसी पे थोड़ा सा हम एक चीज़ की और चर्चा करना चाहेंगे। लर्निंग की बात हुई है, सीखने की बात, अधिगम की बात हो रही थी, तो जो है आइडियल पीरियड ऑफ लर्निंग, सीखने का आदर्श काल, आपको पता होगा चौदह फरवरी बाबर का जन्मदिन है। चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी में बाबर का जन्म हुआ था। वैलेंटाइन डे मनाया जाता है चौदह फरवरी को। तो एक मनोवैज्ञानिक है वैलेंटाइन, उन्होंने कहा है कि आइडियल सीखने का आदर्श काल जो है शैशवावस्था होता है। क्योंकि हम इसके पहले ही बता चुके हैं कि गैसल महोदय ने क्या कहा है कि जन्म से लेके छः वर्ष तक बालक उतना सीख लेता है जितना वह बाल्यावस्था और किशोरावस्था के बारह वर्षों में सीखता है। तो वैलेंटाइन ने भी इसी पे कहा है कि सीखने का आदर्श काल जो है शैशवावस्था है और जिसको हम लोग आइडियल पीरियड ऑफ लर्निंग के नाम से जानते हैं। हम लोग आगे चलते हैं। एक मनोवैज्ञानिक हैं जो बालक के अभी बाल्यावस्था की जो हम लोग बात कर रहे थे, तो हरलाक महोदय बालक के व्यवहार में और वातावरण में जो परिवर्तन होता है, वातावरण में परिवर्तन को वजह से बालक के व्यवहार का दिन प्रतिदिन परिवर्तन होता रहता है। इसी पे उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है कि बालक अपनी नाक के आगे नहीं देख सकता है, परिणाम की चिंता किए बिना ही क्षणिक भावावेश में वह कोई भी कार्य कर देता है। जैसे हम लोग देखते हैं कि छोटे बच्चे को हम कहते हैं कि उस बालक से लड़ जाओ, उससे बीस है, उम्र में बड़ा है, शरीर में भी है भी है, अगर सिर्फ कह दिया जाता है तो परिणाम का चिंता नहीं करता है, क्षणिक भावावेश में बालक जो है तुरंत जो है कार्य करना प्रारंभ कर देता है, हरलाक महोदय ने कहा है। हम इस अवस्था में देखते हैं कि बच्चों में जो है रुचि होती है, रुचियाँ, वह लगभग उनका व्यवहार अस्थाई हो जाता है, यानी उनके व्यवहार का जो एक पैटर्न होता है वह निर्धारित हो जाता है। इसी वजह से जो बाल्यावस्था में हम लोग अक्सर देखते हैं कि आजकल के जो बच्चे हैं दिन भर मोबाइल और गेम खेलते रहते हैं, क्रिकेट खेलते रहते हैं। अगर उनकी इस रुचि को अगर परिवर्तन नहीं किया गया तो वह व्यवहार उनका अस्थायी हो जाता है, उनका एक पैटर्न बन जाता है जिसको बाद में चल के इस तरह के व्यवहार को बदलना काफ़ी कठिन होता है। इसी वजह से बाल्यावस्था में बालक का जो भी व्यवहार हो उस पर अभिभावक को विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए अभिभावक द्वारा। हम लोग शैक्षिक दृष्टिकोण से देखते हैं कि बाल्यावस्था छः से लेकर बारह वर्ष की अवस्था होती है। छः वर्ष की अवस्था में ही बालक पहली बार विद्यालय जाता है, इसलिए बाल्यावस्था को elementary school age, प्रारंभिक विद्यालय आयु की अवस्था के नाम से जाना जाता है। बाल्यावस्था को जो है elementary school age, प्रारंभिक विद्यालय आयु के नाम से जाना जाता है। हम लोग देखते हैं कि बाल्यावस्था के दौरान छः वर्ष का जब बालक होता है तो उसके अंदर बड़ी ऊर्जा होती है, दिन भर जो है उछल कूद करता रहता है, उसके अंदर बहुत सारी स्फूर्ति होती है। इस वजह से बाल्यावस्था को जो है स्फूर्ति की अवस्था या smart age के नाम से जाना जाता है। smart age बाल्यावस्था, elementary school age बाल्यावस्था को कहा जाता है। हम लोग देखते हैं कि दिन भर बच्चे जो है उछल कूद करते रहते हैं, उनके में काफ़ी स्फूर्ति होती है, काफ़ी ऊर्जा होती है। इस वजह से हम लोग देखते हैं कि अक्सर बच्चे जो है गंदे होते हैं, खेलते कूदते रहते हैं, मिट्टी में इधर उधर दौड़ भाग करते रहते हैं, गंदे रहते हैं। इस नाते बाल्यावस्था को जो है गंदी अवस्था या dirty age के नाम से जाना जाता है। इन तीनों कोटेशन को हम लोग ध्यान रखेंगे कि elementary school age, smart age और dirty age बाल्यावस्था को कहा जाता है। हम लोग आगे देखते हैं कि इस अवस्था में बालक जो है जो भी कार्य करता है, अगर उसमें उसको रुचि आती है उसी को पसंद करता है। इस नाते बालक जो है, बालक का जो व्यवहार होता है और जो बालक का मूल्य होता है, जो आदर्श होता है, उसका लगभग निर्धारण हो जाता है। हम लोग विकासात्मक विशेषताओं की बात करें शैशवावस्था के दौरान, सॉरी बाल्यावस्था के दौरान, तो बालक का जो फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट होता है, जो शैशवावस्था में काफ़ी इसमें रैपिडली होता है, काफ़ी तीव्रता होती है। हम लोग देखते हैं कि शैशवावस्था में जब बच्चा जन्म लेता है तो उस समय मात्र इक्यावन सेंटीमीटर का होता है और छः साल होते होते बच्चा जो है एक सौ आठ सेंटीमीटर का हो जाता है। भार की बात हम लोग देखे थे शैशवावस्था में कि जन्म के समय बालक का वजन तीन के जी, एक महीने बाद छः के जी दूना, और एक साल में बालक का वजन नौ के जी और छः साल शैशवावस्था के अंत में या बाल्यावस्था जैसे प्रारंभ होता है उस समय बालक का वजन सोलह दशमलव तीन के जी हो जाता है। हर क्षेत्र में हम लोग देखेंगे बालक के मस्तिष्क का वजन जो साढ़े तीन सौ ग्राम था, एक साल होते होते लगभग एक किलो हो जाता है। उसमें दूध के दांत नहीं थे, दूध के, यानी हर चीज़ में तीव्रता होती है। फिजिकल डेवलपमेंट और मेंटल डेवलपमेंट दोनों में।
शैशवावस्था में काफ़ी तीव्रता होती है, लेकिन बाल्यावस्था जैसे प्रारंभ होता है उस समय बालक के फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट में बहुत ही मामूली वृद्धि होती है, बहुत धीमे वृद्धि होती है। लेकिन जो बाल्यावस्था के दौरान वृद्धि हो चुकी होती है उसको वो संगठित करने का प्रयास करता है, उसको काफ़ी हद तक संगठित करता है। उसके शारीरिक जो विकास हुआ है, जो मानसिक विकास हुआ है, उसमें दृढ़ता आती है, मजबूती आती है। तो हम लोग देखते हैं कि इस नाते जो है बाल्यावस्था में हम लोग देखते हैं कि जो बालक का जो मेंटल डेवलपमेंट हुआ था वह काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से हुआ था। मेंटल डेवलपमेंट पे हम लोग एक कोटेशन देखे थे गुड एनफ का जो है कि बालक का कोटेशन को ध्यान रखेंगे कि बालक का जो संपूर्ण मानसिक विकास, बालक यानी मनुष्य का जो संपूर्ण मानसिक विकास होता है उसका आधा पचास परसेंट जो है तीन से चार वर्षों में ही हो जाता है। तो बालक का जो मेंटल डेवलपमेंट काफ़ी तेज़ी से हुआ है, इस वजह से बाल्यावस्था में बालक का जो मस्तिष्क होता है, ऐसी ऐसी बातें करता है बच्चा, एक छः साल से बारह साल का बच्चा, कि उसका मस्तिष्क परिपक्व सा दिखाई देता है। परिपक्व सा दिखाई देने का मतलब लगभग परिपक्व सा महसूस होता है, होता नहीं है। इसी पे जो है एक मनोवैज्ञानिक है रास महोदय, कहते हैं कि बाल्यावस्था मिथ्या परिपक्वता की अवस्था है। Psedio maturity age, मिथ्या का मतलब झूठा, परिपक्वता यानी मैच्योरिटी की बात कर रहा है, यानी झूठी परिपक्वता को दिखाता है। तो ये कोटेशन ध्यान रखेंगे कि बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता की अवस्था के नाम से जाना जाता है, Psedio maturity age के नाम से जाना जाता है। हम लोग देखते हैं कि बाल्यावस्था के दौरान बालकों के सामने जो है नवीन बहुत सारी परिस्थितियाँ आती है। उन परिस्थितियों के साथ उसके वातावरण में बाल्यावस्था में बालक का जो है वातावरण दिन प्रतिदिन बदलता रहता है, बाहर निकलता है, नए नए वातावरण को देखता है। इस नाते उस वातावरण में उसको समायोजन करने में, अपना एडजस्टमेंट करने में काफ़ी कठिनाई होती है। इसी पे जो है एक मनोवैज्ञानिक हैं किलपैट्रिक महोदय, वो कहते हैं कि बाल्यावस्था प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल होता है। किलपैट्रिक महोदय ने कहा है कि बाल्यावस्था जो है प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल होता है। हम लोग देखते हैं फिजिकल डेवलपमेंट में थोड़ा सा देख लेते हैं बाल्यावस्था में कैसे होता है कि बाल्यावस्था के दौरान जो है तीन से छः वर्ष तक जो है शैशवावस्था के दौरान या पूर्व बाल्यावस्था हम लोग जिसको कहते हैं तीन से छः वर्ष की अवस्था, इस पे हम लोग काफ़ी कोटेशन को भी देखे थे कि तीन से छः वर्ष की अवस्था को जो है अर्ध स्वप्न की अवस्था थॉर्नडाइक महोदय ने कहा था, और जिसको हम लोग सेल्फ सेंटर्ड एज या स्वकेंद्रित अवस्था के नाम से कहते हैं। इस अवस्था में जो है बालक का तीन से छः वर्ष की अवस्था में बालक का फिजिकल डेवलपमेंट तो काफ़ी तेज़ी से होता है, लेकिन छः से बारह वर्ष की अवस्था में यानी बाल्यावस्था में बालक का जो है फिजिकल डेवलपमेंट धीमा हो जाता है, लेकिन जो शारीरिक विकास हो चुका है उसमें दृढ़ता और मजबूती आनी शुरू हो जाती है।
इसी नाते जो है छः से बारह साल की जो अवस्था है इसको हम लोग बाल्यावस्था और एक और नाम दिया जाता है परिपाक काल भी कहा जाता है। परिपाक काल क्यों? क्योंकि इस अवस्था में जो शारीरिक विकास हुआ है उसमें दृढ़ता और मजबूती आती है, यानी परिपाक, यानी बालक परिपक्व सा होने लगता है। इसी वजह से रास महोदय ने इसको मिथ्या परिपक्वता अवस्था के नाम से कहा है। हम लोग लंबाई की बात करते हैं कि जन्म के समय बच्चा इक्यावन सेंटीमीटर का होता है, छः साल होते होते बच्चा जो है एक सौ आठ सेंटीमीटर का हो जाता है। लेकिन बाल्यावस्था में बालक का जो है शारीरिक विकास काफ़ी धीमी गति से होता है। हर साल जो है बच्चे का जो है शारीरिक विकास पाँच से सात सेंटीमीटर, पाँच से सात सेंटीमीटर एक साल में बच्चे का शारीरिक विकास होता है और टोटल जो है शारीरिक विकास बारह से पंद्रह सेंटीमीटर होता है। हम लोग देखते हैं कि <coughs> छः साल में लड़के और लड़कियों <coughs> सॉरी छः साल में लड़के और लड़कियों की लंबाई में अंतर होता है। लड़के जो है लड़कियों से बाल्यावस्था के प्रारंभ में छः साल में लड़के लड़कियों से लंबे होते हैं और कितने? लगभग एक इंच लंबे होते हैं। लेकिन बाल्यावस्था के अंतिम वर्षों में यानी बारह वर्ष की अवस्था में लड़कियां लड़कों से लंबी हो जाती हैं। कितना? एक सेंटीमीटर। ध्यान रखेंगे, बाल्यावस्था के प्रारंभ में लड़कों की लंबाई लड़कियों से एक सेंटीमीटर बड़ी होती है और बारह साल में यानी बाल्यावस्था के अंतिम वर्षों में लड़कियों की लंबाई लड़कों से आधा सेंटीमीटर अधिक हो जाती है। हाँ, आगे हम लोग देखते हैं भार की बात करते हैं। जब एक शिशु जन्म लेता है तो उसका वजन जो है तीन केजी होता है। एक मंथ में दूना छः के जी, तीन मंथ में सॉरी एक साल में तीन गुना नौ के जी और एक साल छः साल के अंत तक यानी बाल्या शैशवावस्था के अंत तक या बाल्यावस्था के प्रारंभ तक उसका वजन सोलह दशमलव तीन के जी हो जाता है। और बारह वर्ष की अवस्था आते आते बालक का जो है वजन लगभग दूना सोलह दशमलव तीन के जी जो है छः साल में था और बारह वर्ष तक आते आते लगभग दो गुना उनतीस के जी के आसपास हो जाता है। हम लोग देखते हैं कि जन्म के समय शिशु में जो है दो सौ सत्तर हड्डियां होती हैं और यह शैशवावस्था के दौरान ही लगभग तीन सौ पाँच हो जाती हैं और संधिकरण के पश्चात यानी हड्डियां एक दूसरे में जुड़ जाती हैं और बाल्यावस्था के दौरान इनकी हड्डियां जो है लगभग दो सौ छः होना शुरू कर देती हैं, कम हो जाती हैं। हम दांतों की बात करते हैं तो बाल्यावस्था में शैशवावस्था में हम लोग देखे थे कि जन्म के समय बालक में जो है कोई दांत नहीं होता है। पाँच से छः महीने बाद दूध के दांत आने शुरू हो जाते हैं।
बारह <clears throat> दूध के दांत जो है आने शुरू हो जाते हैं। एक साल में जो है सभी लगभग दूध के दांत आ जाते हैं और छः साल होते होते उनमें जो है बाल्यावस्था के प्रारंभ में एक से दो अस्थाई दांत आ जाते हैं और जो दूध के दांत होते हैं वह गिरने प्रारंभ हो जाते हैं। धीरे धीरे बारह वर्ष की अवस्था तक आते आते बालक में जो है बारह से लेके सॉरी सत्ताईस से लेके अट्ठाईस अस्थाई दांत हो जाते हैं और सोलह साल की अवस्था आते आते लगभग मानव के जो बत्तीस दांत होते हैं वह लगभग आ जाते हैं। लेकिन एक देखिए एक चीज़ आता है कि जैसे ही बालक का जो है दांत निकलने शुरू होते हैं, हम लोग देखते हैं एक छोटा शिशु जो है काफ़ी कोमल होता है, उसका चेहरा काफ़ी, चेहरे से उसके भोलापन दर्शाता है, काफ़ी भोला दिखता है। लेकिन जैसे जैसे दूध अस्थाई दांत अस्थाई दांत आते हैं प्रारंभ में, फिर धीरे धीरे अस्थाई दांत आने शुरू हो जाते हैं। जैसे बालक के अस्थाई दांत आने शुरू हो जाते हैं, उसके चेहरे से भोलापन जो होता है वह कम होने लगता है, बालक का चेहरा काफ़ी रूखा दिखना शुरू हो जाता है, भोलापन धीरे धीरे जो अस्थाई दांत आने की वजह से समाप्त होने लगते हैं। हम लोग बात करते हैं <clears throat> कि बालक के सिर और मस्तिष्क का, तो हम लोग देखे थे कि जन्म के समय बालक का जो है मस्तिष्क का वजन साढ़े तीन सौ ग्राम था और वह लगभग पूरे शरीर का जो है एक चौथाई था। छः साल आते आते बालक के मस्तिष्क का वजन जो है लगभग एक केजी या संपूर्ण जो है मेंटल डेवलपमेंट या जो मस्तिष्क होता है उसका नब्बे परसेंट विकास हो जाता है। लेकिन बाल्यावस्था के दौरान यह बढ़ के लगभग जो डेवलपमेंट होता है मस्तिष्क का वो लगभग पंचानवे परसेंट हो जाता है। और दस साल में जा कर के बालक, ध्यान रखेंगे, दस साल के बालक का जो है मस्तिष्क या सर उसके पूरे शरीर का एक बटे दस हो जाता है। दस साल में पूरे शरीर की एक बटे दस हो जाता है। हम लोग इसी में देखे थे आगे मांसपेशियों को हम लोग देखे थे कि जन्म के समय बालक के शरीर में जो मांसपेशियां होती हैं वह पूरे शरीर के भार का लगभग तैंतीस परसेंट होता है। छः साल होते होते पच्चीस परसेंट हो जाता है और बाल्यावस्था के दौरान उनके मांसपेशियों का जो वजन होता है पूरे शरीर का लगभग तैंतीस परसेंट हो जाता है। हम लोग देखे थे हृदय की धड़कन की बात करते हैं। शैशवावस्था के दौरान जब बच्चा जन्म लेता है उस समय शिशु के हृदय की धड़कन एक सौ चालीस बार होती है। छः वर्ष तक या हम लोग कहें एक वर्ष में हृदय की धड़कन लगभग सौ बार और बाल्यावस्था में बालक का जो है हृदय की धड़कन जो है पचासी बार पर मिनट हो जाता है। हम लोग यौन अंगों की बात करते हैं तो यौन अंग शैशवावस्था में जो बालक के यौन अंगों का विकास हुआ रहता है वह बाल्यावस्था के दौरान लगभग सुप्त सा रहता है, लेकिन ग्यारह से बारह साल की अवस्था में जाकर के बालकों के जो है, बालक और बालिकाओं के यौन अंगों का विकास जो है काफ़ी तीव्र गति से होता है। हम लोग देखते हैं मेंटल डेवलपमेंट की बात करते हैं, मानसिक विकास की, तो हम लोग पहले ही देख चुके थे जे बाल मनुष्य के संपूर्ण मानसिक विकास का आधा भाग 50 परसेंट तीन से चार वर्षों में हो जाता है। यह जो कोटेशन था गुड एनफ महोदय का था। 90 परसेंट जो है बालक के जो है मस्तिष्क का आ, आ, बालक का जो मेंटल डेवलपमेंट होता है वह छः वर्ष तक हो जाता है। और इसी में हम लोग मेंटल डेवलपमेंट को देख रहे थे तो बाल्यावस्था के दौरान बालक का जो है मानसिक विकास जो है काफ़ी धीमी गति से होता है, बहुत मामूली गति से आगे बढ़ता है। लेकिन जो शैशवावस्था के दौरान बालक का जो मेंटल डेवलपमेंट हुआ है उसमें वो मजबूती आती है, उसमें दृढ़ता आने लगती है। इस अवस्था में जो है बालक को जो है समझने का, स्मरण करने का और प्रत्यक्ष ज्ञान और छोटी छोटी समस्याओं का जो है समाधान करने का प्रयास करना शुरू कर देता है। सात वर्ष के बच्चों में हम लोग देखते हैं कि छोटी छोटी घटनाओं का वर्णन करने लगते हैं और वस्तुओं में जो है अंतर करना धीरे धीरे वो सीख जाते हैं। आठ वर्ष के बच्चे में हम लोग देखते हैं कि वो छोटी छोटी कहानियों को जो है अपनी भाषा में अभिव्यक्त करने और छोटी छोटी कविताओं को कहने का प्रयास करते हैं। नौ वर्ष के बच्चे में जो है समय, दिन, तारीख, महीने का ज्ञान हो जाता है। ध्यान रखेंगे, नौ वर्ष के बच्चे में जो को जो है समय का, दिन का, तारीख का, महीने का, वर्ष का और रुपये पैसों को जोड़ने और घटाने की कला उनके अंदर डेवलप हो जाती है। ये मेंटल डेवलपमेंट के अंतर्गत आता है। हम लोग देखते हैं कि 11 साल का जो बच्चा होता है कठिन शब्दों की जो है व्याख्या करने लगता है और विभिन्न वस्तुओं में जो है वो तुलना करने लगता है। 12 साल के बच्चों में जो है समस्या समाधान विधि डेवलप हो जाती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग। जैसे हम लोग एक एग्जाम्पल स्वरूप ले लेते हैं कि अगर कोई बच्चा है छोटा, उसकी मम्मी उसको दो थप्पड़ लगाती है, कोई गलती करता है तो, जैसे मान लीजिए कप तोड़ दिया, तो उसकी मम्मी दो थप्पड़ लगाई, किस कारण से उसको थप्पड़ मिला, कार्य कारण संबंध बच्चे के ध्यान में ये आना शुरू हो जाता है कि मैंने कप तोड़ा, इस नाते मम्मी ने हमें थप्पड़ लगाया। यानी 12 साल के बच्चे में काज इफेक्ट रिलेशनशिप डेवलप हो जाती है। ये हम लोग लर्निंग में देखेंगे। <coughs> इस अवस्था में जिज्ञासा की प्रवृत्ति अभी शांत नहीं हुई रहती है। शैशवावस्था में हम लोग देखे थे, दो भागों में जो हम लोग डिवाइड किए थे शैशवावस्था को, कि जो छोटे शिशु थे वो खिलौनों को तोड़ फोड़ के अपनी जिज्ञासा को संतुष्ट करने का प्रयास कर रहे थे। बड़े शिशु अपने से बड़े लोगों से क्यों और कैसे के से जो युक्त प्रश्न थे उसको पूछते थे कि जैसे ये क्या है। ऐसे ही बाल्यावस्था के दौरान हम लोग देखते हैं कि बालक जो है हर चीज़ को पूछता है कि ये क्या है, आप बताएंगे मार्कर है। फिर तुरंत जब अब क्वेश्चन आएगा क्या करता है, तो आप बताएंगे लिखते हैं। इससे क्यों लिखते हैं, ब्लैक बोर्ड पे देखने के लिए। फिर पूछेगा तो वो लिख के क्या करेंगे? मतलब ये है कि बच्चा जो है बार बार क्यों कैसे के से प्रश्न लगातार पूछता रहता है, और लेकिन एक अभिभावक के रूप में आपकी और हमारी जो जिम्मेदारी है, बच्चे की जिज्ञासा की संतुष्टि हमको करनी ही चाहिए। अगर हम अपने बच्चे का जिज्ञासा की संतुष्टि ठीक ढंग से नहीं करते हैं तो उन बच्चों का जो है मेंटल डेवलपमेंट, मानसिक विकास ठीक तरीके से नहीं होता है। तो यानी हमको विशेषकर इन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। आगे हम लोग देखते हैं कि Childhood के दौरान जो है काज इफेक्ट रिलेशनशिप, इसकी चर्चा हम लोग किए हैं। बाल्यावस्था के दौरान बच्चे जो है लगभग आत्मनिर्भर हो जाते हैं, अपने सारे नित्य कर्म जो है खुद करने लगते हैं। बच्चों को जो है, बच्चे जो है आत्मनियंत्रण करना सीख जाते हैं इस अवस्था के दौरान। और बालकों और बालिकाओं में जो है रचनात्मक कार्यों के प्रति उनकी रुचि बढ़ जाती है। रचनात्मक कार्य जैसे हम लोग देखते हैं कि लड़कों को जो है अपने माँ बाप या लड़कों को जो है अपने पिता भाई के साथ खेतों में काम करना, बगीचों में काम करना, गार्डनिंग करना, लकड़ी के छोटे छोटे गुटकों को इकट्ठा करके उनसे घर वगैरह बनाना, ईंट ऊट से घर और बनाना, ये सब रचनात्मक कार्य जो है क्रिएटिविटी बच्चों के अंदर आ जाती है। लड़कियां खासकर जो है अपने माँ के साथ या अपनी दीदी के साथ या घर में जो अन्य महिलाएं हैं उनके साथ रसोई का काम करना शुरू कर देती हैं, सब्जी काटना, खाना बनाने में सहयोग करना शुरू करती हैं, सिलाई, कढ़ाई, बुनाई इत्यादि चीज़ें जो है, ये जो क्रिएटिविटी है लड़कियों के अंदर डेवलप होने लगता है। हम लोगों को जो है बच्चों के विकास के लिए खासकर उनके रचनात्मक कार्यों की जो है व्यवस्था करनी चाहिए, जिससे उनका जो है मेंटल डेवलपमेंट ठीक ढंग से हो हो सके। इस समय बच्चों को जो है हम लोग देखते हैं कि बच्चों का जो है परिवार और वातावरण के साथ जो है काफ़ी घुल मिल जाते हैं, घर में रहते हैं, घर से विद्यालय जाते हैं, विद्यालय में बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, जिससे बालक का सामाजिक विकास भी शुरू हो जाता है। उनका व्यवहार जो है, बालकों का जो व्यवहार होता है टोटली परिवार के मेंबर या उनके जो साथ के लोग हैं उनके जो है प्रशंसा और निंदा पे डिपेंड करता है। जैसे अगर आप किसी बच्चे की प्रशंसा करते हैं तो उनका व्यवहार और ही मजबूत होता है, निंदा करते हैं तो डोमिनेट होते हैं, उनके व्यवहार में, उनके मेंटल डेवलपमेंट में कमी आनी शुरू हो जाती है। हम लोग देखे थे <clears throat> कि शैशवावस्था के दौरान बालक का जो है अंतर्मुखी व्यक्तित्व का होता है। हम लोग पर्सनालिटी में देखेंगे युंग के अनुसार, मानव युंग के अनुसार व्यक्तित्व के जो प्रकार हैं इंट्रोवर्टी, एक्सट्रोवर्टी और एमोवर्टी, अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभयमुखी। तो शैशवावस्था के दौरान शिशु का जो व्यवहार होता है या जो व्यक्तित्व होता है वो अंतर्मुखी होता है, वो बालक अपने में ही बिजी रहता है दिन भर। इसी नाते देखिए एक कोटेशन हम लोग देखे थे, सेल्फ सेंटर्ड एज या अर्ध स्वप्न की अवस्था, और नार्सिसिज्म शब्द जो हम लोग देखे थे शैशवावस्था के दौरान, नार्सिसिस्ट नामक जो व्यक्ति की बात जो यूनानी पौराणिक कथाओं में था, उसके अनुसार हम लोग देखे थे कि बालक खुद में बिजी रहता है। इसी नाते वह सब चीज़, सब चीज़ों को अपने ही चाहता है। वह नहीं चाहता है कि हमारे अलावे हमारे परिवार के लोग किसी अन्य बच्चे को लाड़ प्यार करें। इसी नाते नार्सिसिस्ट शब्द, नार्सिसिज्म शब्द यूज किया गया था। लेकिन बाल्यावस्था के दौरान जो है बालक का जो है, इसी वजह से देखिए बालक शैशवावस्था के दौरान अंतर्मुखी व्यक्तित्व का होता है और बाल्यावस्था के दौरान बालक का जो व्यक्तित्व होता है वो बहिर्मुखी होना शुरू हो जाता है। यानी वो अपने वातावरण में, अपने परिवार में या परिवार से हट के पड़ोस में या विद्यालय में अन्य बच्चों में रुचि लेना शुरू कर देता है। उस वहाँ की जो घटनाएं हैं उनके प्रति वो प्रतिक्रिया देना शुरू कर देता है। <clears throat> हम लोग देखते हैं कि सेक्स इंस्टिंक्ट की बात करते हैं तो शैशवावस्था में जो है काम प्रवृत्ति जो है काफ़ी तीव्र होती है। शिशु की बात हम लोग किए थे तो वह अपनी माँ का स्तनपान, पैर और हाथ के अंगूठों को चूस करके अपनी काम प्रवृत्ति को जो है संतुष्ट करता है। लेकिन बाल्यावस्था के दौरान जो है बालक का जो काम प्रवृत्ति होता है वह लगभग सुप्त सा हो जाता है, बिल्कुल फिक्स हो जाता है। क्यों? रीजन ये है कि बालक जो है दिन भर उछल कूद करते हैं, खेलते कूदते रहते हैं, विद्यालय जाते हैं, पढ़ने लिखने में इतना बिजी हो जाते हैं कि उस तरफ उनका ध्यान नहीं आ जा, आता है। और यही जो है किशोरावस्था में जा कर के पुनः जो है काम प्रवृत्ति की भावना जागृत हो जाती है। हम लोग आगे देखते हैं कि बालक की जो रुचियों में काफ़ी परिवर्तन होता है। धीरे धीरे ये जो परिवर्तन होते हैं वह अस्थायित्व के तरफ जाते हैं। वातावरण में परिवर्तन के जैसे जैसे होते हैं उस तरह से उनके व्यवहार में परिवर्तन होता है और उनका जो है व्यवहार धीरे धीरे अस्थायी हो जाता है। शिक्षा व्यवस्था की बात करते हैं तो संपूर्ण जीवन की शिक्षा व्यवस्था के क्षेत्र मामले में अगर हम बात करें तो संपूर्ण जीवन का जो है आधारशिला अगर हम लोग कहें शिक्षा के परिप्रेक्ष्य में तो बाल्यावस्था होता है। इसी अवस्था में बालक जो है अपने मूल्यों और आदर्शों का निर्धारण कर लेता है। इसी वजह से बच्चों के जो है फिजिकल डेवलपमेंट, शारीरिक विकास के लिए एक स्वस्थ माहौल, खेल कूद की व्यवस्था की जानी चाहिए, एक दंड मुक्त पर्यावरण की व्यवस्था की जानी चाहिए, बच्चों के साथ सहयोग, प्रेम और सहानुभूति पूर्वक दिखाना चाहिए। खेल के द्वारा जो शिक्षा दी जाती है, फ्रोबेल के अनुसार जो हम लोग देखे थे खेल भी जो उन्होंने दिया था, तो खेल के माध्यम से अगर बच्चों को हम लोग अगर शिक्षा देते हैं तो बच्चे जो है काफ़ी सहजता और सरलता से ही किसी चीज़ को जो है सीख लेते हैं। बच्चों के जो है भाषा विकास के लिए हमको कहानियों, पत्र पत्रिकाओं, वाद विवाद, भाषण और कविताओं के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। रोचक पाठ्य सामग्री के निर्माण के द्वारा बच्चों में जो है लर्निंग की क्षमता को जो है काफ़ी तेज़ी से बढ़ाया जा सकता है। सामूहिक प्रवृत्ति के विकास के लिए बच्चों को जो है पर्यटन का, स्काउट गाइड का या जो बहुत सारे विद्यालयों में या परिवार में जो सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं उसमें भाग, उसमें शामिल करा करके बालक का जो है हम लोग सामूहिक प्रवृत्ति की भावना का विकास कर सकते हैं। इस तरह से हम लोग बाल्यावस्था को देखें। बाल्यावस्था में जो कुछ कोटेशन थे उनको थोड़ा ध्यान से आप सुन लेंगे, एक बार हम उसको रिवाइज कर देंगे कि बाल्यावस्था को जो है मानव जीवन का स्वर्णिम काल कहा जाता है। कोल और बुश महोदय ने कहा है कि मानव जीवन का अनोखा काल बाल्यावस्था होता है। ध्यान रखेंगे कि सीखने का अनोखा काल जो है इन्फेंसी होता है, आइडियल पीरियड ऑफ लर्निंग, सीखने का आदर्श काल जो है शैशवावस्था होता है, लेकिन मानव जीवन का अनोखा काल जो है बाल्यावस्था होता है। हरलाक महोदय का हम लोग एक कोटेशन देखे थे कि बालक अपनी नाक के आगे नहीं देख सकता है, परिणाम की चिंता किए बिना ही क्षणिक भावावेश में कोई भी कार्य कर देता है। एक हम लोग स्टेटमेंट कुप्पुस्वामी का भी देखे थे कि पाँच से छः वर्ष का बालक का जो है व्यवहार काफ़ी उग्र होता है और प्रायः वह किसी भी बात का जवाब नहीं में देने का प्रयास करता है। हम लोग रास महोदय का कोटेशन देखे थे, जो बालक का शारीरिक और मानसिक विकास शैशवावस्था में काफ़ी तेज हुआ रहता है, बाल्यावस्था के दौरान वो लगभग रुक सा जाता है। इसी पे जो है बालक का हम लोग देखते हैं कि मस्तिष्क जो है दृढ़, दृढ़ मस्तिष्क में मतलब उसके मानसिक विकास में दृढ़ता आती है, मजबूती आती है, बालक का मस्तिष्क परिपक्व सा दिखाई देता है। इसी पे रास महोदय ने कहा है कि बाल्यावस्था जो है मिथ्या परिपक्वता की अवस्था या Psedio maturity age कहा है। ये सारे इस तरह से हम लोग बहुत सारी चीज़ें जो है बाल्यावस्था के दौरान देखे हैं, इसमें जो कोटेशन थे उसकी हम लोग चर्चा किए हैं। नेक्स्ट वीडियो हम लोग देखेंगे एडोलसेंस, किशोरावस्था को देखने का प्रयास करेंगे। अगर हमारा प्रयास आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। धन्यवाद।